Namskar dosto, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मेरा नाम है Rishi. आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बिहार कृषि विभाग की तरफ से निकल के आ रही एक नई बहाली के बारे में। दोस्तों बिहार कृषि विभाग की तरफ से जो है चौदह सौ पदों पे जो है यहाँ पे एक नई बहाली निकलने वाली है। दोस्तों जैसा कि आप लोग जानते हैं कि कुछ दिन पहले मैंने आपको एक वीडियो बनाकर जानकारी दिया था कि बिहार में कृषि विभाग की तरफ से जो है यहाँ पे नई बहाली निकलने वाली है। तो उसी बहाली के बारे में यहाँ पे जानकारी दे दिया गया है कि कब तक आप लोगों का जो उसका नोटिफिकेशन है वो जारी हो जाएगा और उसका जो आवेदन प्रक्रिया है वो शुरू हो जाएगा। साथ में दोस्तों आपको यहाँ पे जानकारी दे दें कि ये जो बहाली है वो सभी जिलों में यहाँ पे नहीं आने वाली है, कुछ ही जिलों में यहाँ पे ये बहाली निकल के आने वाली है। तो कौन कौन से जिलों में ये बहाली होने वाली है और कितना कितना पद होने वाला है किस जिले में, आज के इस वीडियो आपको हम जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखते रहिए। उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड कलर सब्सक्राइब बटन दबा के हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए इस वीडियो को, जितना उसका शेयर कीजिए ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। चलिए शुरू करते हैं अपना आज के वीडियो। तो जैसा कि आप देख पाऊँ दोस्तों, मेरे पास जो यहाँ पे एक पेपर कटिंग पड़ा हुआ है इस बहाली के बारे में, यानी कि कृषि विभाग की इस बहाली के बारे में तीन से चार महीना पहले जो यहाँ पे अपडेट आया हुआ था, तीन से चार महीना पहले ही इसके बारे में जो है जानकारी दे दिया गया था। लेकिन अब जो है इसके बारे में पूरी जानकारी निकल के आ रही है कि किन किन जिलों में यहाँ पे बहाली होगी, कितने कितने पदों पे बहाली होगी, कब तक जो है आप लोगों का बहाली प्रक्रिया शुरू हो जाएगा, सब कुछ जो यहाँ पे बता दिया गया है। यहाँ पे आप देख पाओ दोस्तों, तिरहुत प्रमंडल में चौदह सौ सत्रह पदों पर होगी बहाली। यानी कि दोस्तों यहाँ पे ये जो वैकेंसी होने वाली है ये जो है यहाँ पे तिरहुत प्रमंडल के लिए होने वाला है। तिरहुत प्रमंडल में जो भी यहाँ पे जिले आते हैं उन्हीं जिलों में ये बहाली होने वाली है। यहाँ पे बताया गया दोस्तों, कृषि विभाग में रिक्त पदों पर बहाली का रास्ता साफ, यानी कि यहाँ पे जो आप लोगों का वैकेंसी है वो जो है जल्द यहाँ पे आने वाला है, उसका जो बहाली प्रक्रिया है उसके लिए जो यहाँ पे रास्ता साफ हो चुका है। अब यहाँ पे बताया गया दोस्तों, तिरहुत प्रमंडल में कृषि विभाग के खाली पड़े पदों पर बहाली का रास्ता साफ हो गया है। कृषि मंत्री ने इकतीस मई को कृषि योजनाओं की समीक्षा के दौरान चिन्हित रिक्तियों पर नियुक्ति को लेकर अधिचयन शीघ्र भेजने का निर्देश दिया है। यानी कि दोस्तों यहाँ पे जो है इकतीस मई को इसका निर्देश मिल चुका है। इकतीस मई को यहाँ पे जो है समीक्षा के दौरान यहाँ पे जो भी रिक्त पद था उस पर नियुक्ति के लिए आप लोग का जो निर्देश है वो जारी कर दिया गया। यहाँ पे बताया गया दोस्तों, बताया था कि जिला स्तरीय के पदों पर रोस्टर का अनुमोदन संबंधित डीएम और प्रमंडल स्तर पर तिरहुत आयुक्त से संपर्क स्थापित करने का निर्देश दिया था। यानी कि दोस्तों आप लोगों का जो जिला स्तर पर बहाली होने वाला है उसका जो पद होने वाला है, उसका जो रोस्टर है उसका अनुमोदन जो है डीएम के थ्रू यहाँ पे किया जाएगा। यहाँ पे बताया दोस्तों, इसके बाद जिला स्तर पर कार्रवाई शुरू हो गई है, खाली पदों पर चिन्हित किया गया है। जेडी राम प्रकाश साहनी ने निर्देश मिलते ही रिक्त पदों को चिन्हित करना शुरू कर दिया है। यानी कि आप लोगों का कितना कितना पद खाली है ये जो यहाँ पे चिन्हित हो चुका है, जो भी जिले हैं उन सभी जिलों में। यहाँ पे बताया गया दोस्तों, इसके अलावा सभी का रोस्टर भी तैयार किया जा रहा है। यानी कि आप लोगों का जो नोटिफिकेशन होता है जिसमें कि आप लोगों का जानकारी दिया जाता है कि क्या आप लोगों का एजुकेशन क्वालिफिकेशन होने वाला है, किस प्रकार से आप लोगों का आवेदन लिया जाएगा, कितना कितना पद होने वाला है, सारा जानकारी जो आप लोगों का नोटिफिकेशन होता है वो जो यहाँ पे तैयार किया जा रहा है और जल्द जो है आप लोगों का नोटिफिकेशन यहाँ पे जारी कर दिया जाएगा। यहाँ पे बताया गया दोस्तों, प्रमंडल स्तर पर जो है चौबीस सौ उनसठ जो यहाँ पे स्वीकृत पद हैं, जिसमें कि दस सौ बयालीस कार्यरत हैं और इसमें जो है चौदह सौ सत्रह जो है रिक्त पड़ा हुआ है। यानी कि टोटल जो यहाँ पे पोस्ट आप लोगों का जो स्वीकृत किया गया था, जो पद है वो जो चौबीस था और अभी जो फिलहाल आप लोगों का बहाली होने वाला है वो 1417 पदों पे बहाली होने वाली है। अब दोस्तों हम आपको यहाँ पे जानकारी देते हैं कि किन किन जिलों में बहाली होने वाली है और कितना कितना पद पे बहाली होने वाला है। तो यहाँ पे आप देख पाओगे कि एक जो है आप लोगों को लिस्ट मिल जाता है परमंडल में पदों की स्थिति। तो जिला यहाँ पे बताया गया है मुजफ्फरपुर, वैशाली, सीतामढ़ी, शिवहर, पूर्वी चंपारण, पश्चिम चंपारण। तो इन छः जिलों में आप लोगों का बहाली होने वाला है। कितना कितना खाली पद है तो 178 जो है मुजफ्फरपुर में, वैशाली में जो है 75 पद खाली है, सीतामढ़ी में जो है 425 पद खाली है, शिवहर में 30 पद खाली है, पूर्वी चंपारण में 590 पद यहाँ पे खाली है, पश्चिम चंपारण में जो है एक सौ उन्नीस पद यहाँ पे खाली है। तो टोटल जो है इन जिलों में इतना पद यहाँ पे जो है खाली है और इन पदों पे आप लोगों का जो बहाली है वो होने वाला है। यहाँ पर बताया दोस्तों कृषि विभाग के में खाली पड़े पदों पर रिक्तियाँ मांगी गई है। परमंडल के सभी जिले में 1417 पद खाली हैं। रोस्टर तैयार किया जा रहा है, जल्द ही इससे संबंधित अधिकारी के पास अनुमोदन के लिए भेज दिया जाएगा। यानी कि आप लोगों का जो इसका नोटिफिकेशन है वो तैयार किया जा रहा है और जल्द ही आप लोगों का जो बहाली है वो शुरू कर दिया जाएगा। तो अगर आप जो इन छः जिले में आते हैं तो आपके लिए ये अच्छी खबर हो सकती है कि कृषि विभाग में जो है जल्द आप लोगों का बहाली निकलने वाला है। अब दोस्तों बहुत सारे लोगों के मन में सवाल ये होगा कि इसमें जो है पद कौन कौन सा होने वाला है, यानी कि किस प्रकार का पद पे यहाँ पे बहाली होने वाला है। जैसे कि यहाँ पे एक सौ अठहत्तर पद है तो किस प्रकार का यहाँ पे पद होगा। दोस्तों आपको बता दें कि यहाँ पे जो पद होने वाला है वो अलग अलग होने वाला है, यानी कि एक ही तरह का आप लोग का पद नहीं होने वाला है। मान लीजिए कि कोई यहाँ पे जो अधिकारी का पोस्ट भी होने वाला है और कोई जो है निचला स्तर यानी कि टेंथ ट्वेल्थ पर भी जो यहाँ पे आप लोग का बहाली वो लिया जाएगा। तो अलग अलग पद होने वाला। अभी जो है पदों के बारे में जानकारी नहीं दिया गया है कि किन किन पदों पे आप लोगों का बहाली होने वाला है। अभी जो है शॉर्टकट तरीके से इसके बारे में जो यहाँ पे जानकारी दिया गया है। तो इस तरीके से आप लोगों का बहाली होने वाला है। जैसे ही इसका आप लोगों का नोटिफिकेशन जारी होगा मैं आपको एक प्रॉपर वीडियो बनाकर जानकारी दे दूंगा कि यहाँ पे जो है कौन कौन सा पदों पे बहाली होने वाला है, कितना कितना पद है, इसके बारे में मैंने आपको जानकारी दे दिया है, क्या क्वालिफिकेशन रहने वाला है, किस प्रकार से आप लोगों का आवेदन होगा, सब कुछ मैं यहाँ पे प्रॉपर आपको जानकारी दे दूंगा। तो फिलहाल जो है इसी प्रकार से यहाँ पे जो है अपडेट निकल के आ रही थी। आशा करते हैं दोस्तों कि हमने आपको जानकारी दे दिया है कि बिहार कृषि विभाग की तरफ से जो है किस प्रकार से ये बहाली निकलने वाली है, किस प्रकार से जो है चौदह सौ पदों पर यहाँ पे ये वैकेंसी निकलने वाली है, किन किन जिलों में ये बहाली निकल के आने वाली है और कितना कितना पद होने वाला है, इन सभी चीज़ों के बारे में मैंने आपको जानकारी दे दिया है। आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए इस वीडियो को, सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, साथ ही शेयर कीजिए इस वीडियो को ताकि और भी लोगों को जानकारी मिल सके। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए धन्यवाद।